लोकसभा चुनाव के बीच बहुजन समाज पार्टी को बड़ा झटका लगा है। उत्तर प्रदेश के बिजनौर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से पार्टी सांसद मलूक नागर ने बसपा का दामन छोड़ दिया है। उन्होंने इसको लेकर एक चिट्ठी भी जारी की है। उन्होंने कहा है कि बड़ी मजबूरी में पार्टी छोड़नी पड़ रही है। नागर ने कहा कि आगे की रणनीति बताएंगे। राजनीति संभावना का खेल है। पार्टी छोड़ते हुए मलूक नागर ने दो पन्ने की चिट्ठी लिखी है। इसमें उन्होंने कहा है कि हमारे परिवार में करीब पिछले उनतालीस वर्षों से लगातार कांग्रेस व बसपा द्वारा कई बार ब्लॉक प्रमुख व कई बार चेयरमैन, जिला परिषद अध्यक्ष, जिला पंचायत और कई बार विधायक और उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री व देश में सांसद लगातार रहते आ रहे हैं। इस करीब उनतालीस वर्षों में पहली बार ऐसा हुआ है कि हम विधायक भी नहीं लड़ पाए व सांसद भी नहीं लड़ पाए। आरएलडी में शामिल होने के बाद सांसद मलूक नागर ने कहा कि जब मैं सांसद बना तो आरएलडी, समाजवादी पार्टी और BSP ने इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभाई। Jayant Chaudhary ने भी इसमें अहम भूमिका निभाई। मैंने हमेशा पार्टी से ऊपर उठकर संसद में कई मुद्दे उठाए हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि अब की बार पहली बार है जब हम ना तो एमएलए लड़े हैं और ना ही सांसदी के लिए लड़ेंगे। हमें देश के लिए कुछ करना है। उन्होंने आगे कहा कि BSP के इतिहास में यह रिकॉर्ड है कि सांसद को या तो एक टर्म के बाद निकाल दिया जाता है या पार्टी छोड़कर चला जाता है। उन्होंने कहा कि जब हमें एमपी नहीं लड़ाया गया तो भी हम चुप रहे और स्टार प्रचारकों में हमारा नाम नहीं दिया गया तब भी हम चुप ही रहे, लेकिन देश के लिए काम करना चाहते हैं, इसीलिए आज पार्टी छोड़नी पड़ रही है।
पहली बार ऐसा हो रहा है जब हम ना एमएलए लड़े ना एमपी लड़े। BSP के इतिहास में ये रिकॉर्ड है, या तो एक टर्नओवर में कुछ दिनों के बाद निकाल दिया जाता है या पार्टी छोड़ के चला जाता है। हम 18 साल रहे, हमने कई बार कड़वे घूंट भी भरे, चुप रहे, एमएलए नहीं लड़ाया गया चुप रहे, एमपी नहीं लड़ाया गया चुप रहे, स्टार प्रचारकों में भी सूची में नहीं डाला गया चुप रहे। आज मजबूरी में पार्टी छोड़नी पड़ रही है, कहीं नया घर तलाशेंगे। पिछले उनतालीस सालों से मेरे घर में मेरे बड़े भाई कई बार विधायक रहे, चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट बोर्ड रहे, मिनिस्टर रहे उत्तर प्रदेश सरकार में, मेरी वाइफ चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट बोर्ड रही, मैं विधायक रहा और मैं एमपी हूं। पहली बार ऐसा हो रहा है जब हम ना एमएलए लड़े ना एमपी लड़े। देश के लिए कुछ करना है, उनतालीस साल का हमारा पिछला बैंक बैलेंस है हमारे पास, तो घर में तो नहीं बैठ सकते, तो इसलिए आज इस्तीफा हमने दिया।
इस्तीफा देने का वजह, बुनियादी वजह क्या है? BSP से आपका जो मोह भंग हुआ, स्वाभाविक तौर पे कुछ ना कुछ कारण रहा होगा जिसके वजह से आपको बड़ा फैसला लेना पड़ा और पार्टी से छोड़ना पड़ा।
इसका जवाब ये दे सकते हैं कि BSP के इतिहास में ये रिकॉर्ड है, कि या तो एक टर्नओवर में कुछ दिनों के बाद निकाल दिया जाता है या पार्टी छोड़कर चला जाता है। हम 18 साल रहे करीब, और राजनीतिक हमारा जो परिवेश है और सामाजिक जो परिवेश है या राजनीति करने के लिए जो परिवेशों की जरूरत पड़ती है, जहां से मैं एमपी हूं, वो हिंदू मुस्लिम जो झगड़ा हुआ था वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कवाल गांव में मेरी लोकसभा में है। उन सारी हैसियत का एक भी आदमी या तो छोड़ करके चला गया या उसको पार्टी से निकाल दिया है। 18 साल लगातार रहे, ये हमारा रिकॉर्ड है। हमने कई बार कड़वे घूंट भी भरे, चुप रहे, एमएलए नहीं लड़ाया गया चुप रहे, एमपी नहीं लड़ाया गया चुप रहे, स्टार प्रचारकों में भी सूची में नहीं डाला गया चुप रहे, लेकिन देश के लिए काम करना चाहते हैं, देश के लोगों के लिए काम करना चाहते हैं, इसलिए आज मजबूरी में पार्टी छोड़नी पड़ रही है, कहीं नया घर तलाशेंगे।
हाँ, जो आपने अच्छी बात कही कि देश के लिए आप कुछ करना चाहते हैं और नया घर तलाश रहे हैं, वो घर कौन सा होगा? भाजपा का घर है, आरएलडी का घर है, कहाँ कौन सा घर है?
पूरे देश में पहले 29 प्रदेश थे, भी 28 कहो या जम्मू कश्मीर को अलग अलग कहो, 30 प्रदेश कहो, सब में मेरे समर्थकों ने पेज बनाए हुए हैं, 4 लाख, 2 लाख, 3 लाख सब पे फॉलोवर हैं। तो सारे लोगों से चर्चा करके, सलाह मशवरा करके, जहां वो कहेंगे और फिर पार्टियों में बात करके जहां हमारा तालमेल बैठेगा, जल्दी आपको सूचना दे देंगे इसकी।
एक सवाल और कि क्या लोकसभा का आप चुनाव लड़ेंगे इस बार?
अभी तो ये मेरे हाथ में हो तो एकदम मैं तो लड़ता, और अभी तीसरा चरण, चौथा चरण, पांचवा चरण, छठा चरण, सातवां चरण, चरण काफी बाकी हैं। राजनीतिक संभावनाओं का खेल है।
नागर ने उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी यानी कि बसपा के टिकट पर लगातार दो बार चुनाव हारने के बाद साल 2019 में लोकसभा इलेक्शन में जीत दर्ज की। मायावती ने मलूक नागर को मेरठ से 2009 में और 2014 में बिजनौर से टिकट दिया, लेकिन वह पार नहीं पा सके और उनकी करारी हार हुई। इसके बावजूद ना तो BSP का उन पर भरोसा कम हुआ और ना ही मलूक ने हार मानी। उन्होंने तीसरी बार में सफलता हासिल करते हुए जीत दर्ज की। बता दें कि मलूक का नाम यूपी के सबसे अमीर सांसदों में गिना जाता है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।